सो, आप अगर MAKAUT के बच्चे हो एंड आपके मन में डाउट है कि प्लेसमेंट स्पेसिफिक कौन कौन से सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है तो इस वीडियो में बात करेंगे प्लेसमेंट स्पेसिफिक सब्जेक्ट कौन कौन से। अब देखो आपका बीटेक में कई सारे सब्जेक्ट मौजूद है अगर MAKAUT के स्टूडेंट हो एंड MAKAUT का जो सिलेबस है काफ़ी आउटडेटेड है। मतलब कि इनफैक्ट ऐसे अभी कई कई ऐसे सब्जेक्ट है जो कि रिक्वायरमेंट है ही नहीं। इंडस्ट्री का जो प्रेजेंट रिक्वायरमेंट है उसको देखते हुए सिलेबस अभी डिजाइन नहीं किया गया है। एंड कई सारे बच्चे प्रॉब्लम फेस करते हैं, मतलब ऐसा लगता है कि मैं अभी तक कुछ चीज़ सीखा ही नहीं हूँ, ठीक है, बस थ्योरेटिकल चीज़ें सीखते रहते हैं। तो अभी तक वैसा इंप्रूवमेंट बिल्कुल हुआ है नहीं कि आप फोर ईयर पढ़ाई कर लोगे देन कॉलेज के पास करने के बाद आपका नॉलेज एकदम इंडस्ट्री रिक्वायरमेंट एकदम होगा। एंड इसलिए प्लेसमेंट में काफ़ी दिक्कत होती है, मतलब जनरली ऑफ कैंपस लिए जो अप्लाई कर रहे हैं तो आपका काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्ट है, तो स्पेशली कौन कौन सब्जेक्ट है जिस पर आपको ज़्यादा समय देना पड़ेगा एंड कौन कौन सब्जेक्ट है जो कि आप कम टाइम दे करके मतलब निकाल सकते हो। तो ये वीडियो स्पेसिफिकली ये सब कुछ चीज़ें डिस्कस कर रहे होंगे।
एक काफी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है सभी बच्चों के लिए, तो बता दो PHYSICS WALLAH का जो फाउंडेशन डे सेलिब्रेशन जो कि ट्वेंटी सेवेंथ मई से लेकर के सेकेंड जून तक सेलिब्रेट किया जा रहा था, इसे एक्सटेंड करके फिफ्थ जून कर दिया गया है। तो बच्चों के हेवी डिमांड के कारण जो भी मेगा ऑफरिंग्स थे, मेगा लॉन्चेस थे, राइट नाउ उसे एक्सटेंड कर दिया गया है एंड फिफ्थ जून तक वो सारे चीजें आप क्लेम कर सकते हैं। लाइक आप में से कई से व्यूअर्स हो जो आईआईटी के एग्जाम दिए थे एंड वो एग्जाम क्लियर नहीं हो सका, बट स्टिल आपका जो सपना है कि मुझे आईआईटी में पढ़ाई करना है वो पूरा कर सकते हो। तो कॉलेज के दौरान आप GATE का प्रिपरेशन कर सकते हो एंड GATE क्रैक करके आप एमटेक आईआईटी में कर सकते हो या बन सकते हो पीएसयू ऑफिसर जो कि बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है गवर्नमेंट सेक्टर के लिए। एंड PHYSICS WALLAH नो डाउट सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है GATE वाले बच्चों के लिए, क्योंकि इस साल रिजल्ट काफी अच्छा आया है। देख सकते हो लाइक जो टॉप रैंकर्स है PHYSICS WALLAH के ही पार्ट रहे थे। तो जब सभी GATE एस्पिरेंट के लिए काफी अच्छे बैचेस लॉन्च हो चुकी है, जो पहला बैच है वो है विजय GATE 2024, उन बच्चों के लिए जो इस साल 2023 में GATE एग्जाम क्रैक नहीं कर पाए, अब फिर से अपेयर होना चाहते हो 2024 में, तो अब ये बैच ज्वाइन कर सकते हो। प्राइस काफी कम है, रुपीज टू ट्रिपल नाइन है। सेकेंडली जो बैच है वो है पराक्रम 2.0 बैच बी, उन बच्चों के लिए जो फर्स्ट टाइम देने वाले हैं GATE एग्जाम 2024 में। प्राइस काफी कम है, रुपीज 4499 है। थर्ड जो बैच है वो है श्रेष्ठ 2.0 बैच बी, उन बच्चों के लिए जो फर्स्ट टाइम GATE 2025 में देने वाले, इसके प्राइस काफी कम है, रुपीज 6499। इन सारे batches classes Monday to Friday होंगी एंड यहाँ पर सबसे अच्छा बात है मॉक टेस्ट इंक्लूडेड है। एंड पीडब्ल्यू ने बुक लॉन्च कर दी है GATE बच्चों के लिए। ये जो बुक है दो सेट में डिवाइड किया गया है, एक जो बुक है वो टेक्निकल के लिए है, एक जो बुक है वो नॉन टेक्निकल के लिए है। एंड यहाँ पर आपको topic wise previous year question मिल रहे होंगे 2008 से लेकर के 2023 तक का। एक क्यूआर कोड है, सिंपली स्कैन करना है, डिटेल सॉल्यूशन वीडियो सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा जो कि फैकल्टी खुद बना के रखे हैं। एंड इसका प्राइस काफी कम है, मात्र रुपीज 849 है। एंड अब सभी व्यूअर्स के लिए एक एक्सक्लूसिव ऑफर है, आप तीनों बैच में से कोई एक बैच ज्वाइन करते हो आपको रुपीज फ्लैट 500 ऑफ मिलेगा, आप अगर कूपन कोड का इस्तेमाल करते हो तो।
अब देखो कुछ कुछ सब्जेक्ट तो इनफैक्ट ऐसे हैं जिनका रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। जैसे आपका एक इकोनॉमिक्स है फर्स्ट ईयर में, अब देखो इकोनॉमिक्स है, ठीक है, आपका बायोलॉजी है, देन आपका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, ओके, एंड आपका एक और है एनवायरमेंटल साइंसेस है। अब ये सब्जेक्ट इनका कुछ मतलब बनता ही नहीं है, मतलब ठीक है थोड़ा बहुत अगर काम दे भी रहा है बीटेक बच्चों के लिए, बट इसको एज ए ऑप्शनल सब्जेक्ट रहना काफी सही रहता, ना कि मैंडेटरी। एंड ये सब्जेक्ट को मैंडेटरी बना दिया गया, मतलब कि आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो आप देख सकते हो टेंथ तक आप जो चीजें पढ़ते हो, लाइक सिविक्स हो गया, ठीक है, आपका बायोलॉजी हो गया, ये फिर इलेवेंथ ट्वेल्थ पे आप नहीं पढ़ते तो ये कंपलसरी सब्जेक्ट नहीं रहता है। देन बीटेक में आने के बाद फिर ये कंपलसरी बना दिया जाता है, तो ये कोई मतलब बनता है नहीं। तो इसलिए बता रहा हूँ कि ये सब्जेक्ट को ऑप्शनल रखा जा सकता था। अगर बात करें प्लेसमेंट स्पेसिफिक, तो प्लेसमेंट स्पेसिफिक देखो आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो कि इंपॉर्टेंट है, तो आप C, C plus plus, Java, Python, पूरे बीटेक के चार साल में आपको ये चार लैंग्वेज ही जनरली जो मैक्सिमम कॉलेजेस है सिखाया जाता है, ठीक है। अब इनमें से मैं कौन सा फोकस कर सकता हूँ? देखो अगर बात करें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में, तो ये तीन इंपॉर्टेंट है, सी प्लस प्लस है, जावा है, पाइथन है। अब देखो सी सीख के रख लीजिए, सिर्फ सी और सी प्लस प्लस को मैं एक ही कंसिडर करता हूँ, ठीक है। देन आप जावा में जंप मार सकते हो, एंड सपोज आपको एम एल करना है देन या डेटा साइंस करना है, डी एस करना है, देन आप पाइथन में जंप मार सकते हो। सपोज आपका सी एस सी स्पेशलाइजेशन है, देन आप क्या कीजिए, आप पाइथन तो सीखना ही पड़ेगा, लाइक एम एल डी एस, तो ये सीख रख सकते हो। बट आपका सपोज कुछ इंटरेस्ट समझ में नहीं आ रहा कि मैं कौन सा चूज करूँ, आपके पास दोनों ही ऑप्शन है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप जावा चूज कर सकते हो। इंडस्ट्री में मैक्सिमम जगह पर यही यूज होता है, ठीक है। तो ऑप्शन अगर समझ में नहीं आया तो आप ये चूज कर सकते हो। देन आता हम लोग का सब्जेक्ट्स आते हैं, ठीक है। तो डीएसए करके रख लीजिए, आपका डीएसए जो जनरली है सेकेंड ईयर से स्टार्ट हो जाता है, तो ये करना स्टार्ट कर सकते हो। देन आप ये काम कर सकते हो, उसके बाद आपका डिपेंड करता है, वैरी करते रहता है, ठीक है, आपका third semester, fourth semester, fifth semester, six semester. मैं ओवरऑल बात करूँ कि कौन कौन सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। देन आप डीबीएमएस कर सकते हो, देन आप कंप्यूटर नेटवर्किंग कर सकते हो, देन ओएस कर सकते हो। तो ये आपका कंपलसरी है, प्लेसमेंट में जब आप अपीयर होगे तो यहाँ से सवाल पूछा ही जाएगा, ठीक है। तो इसे आप लोग करके रख लीजिएगा। अब और दो सब्जेक्ट है, ठीक है, एक आपका आता है ऑटोमेटा आता है, एंड एक आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग आता है। मैक्सिमम जो कंपनी है आपसे यहाँ से सवाल पूछेंगी पूछेंगी, एंड खास करके आपका डीएसए हो गया, ठीक है, खास करके आपका डीबीएमएस हो गया, इनसे क्वेश्चंस कंफर्म आते ही आते हैं, ठीक है। देन आपका इसको प्रायोरिटी जाता है, देन आपका इसको प्रायोरिटी दिया जाता है। अब ये होने के बाद तभी आप इसमें जंप मारेगा, मतलब ऐसा नहीं कि मतलब ये मैंने सही से किया नहीं और फिर मैं इसको जंप मार रहा हूँ। तो आप जो भी सेमेस्टर में हो आपको बस ध्यान देना है कि ये जो सब्जेक्ट में जो लिख रखा है DSA, DBMS, computer networking, OS, automata, software engineering, ये चीजें करना है, तभी आपका प्लेसमेंट सही लगने वाला है। एंड इसके अलावा जो बाकी डिफरेंट सब्जेक्ट है मतलब वो उतना इंपॉर्टेंट है नहीं प्लेसमेंट के लिए, आप नॉलेज के लिए पढ़ाई कर सकते हो। एंड कुछ कुछ सब्जेक्ट ऐसे मिलेंगे जो कि एकदम इररिलेवेंट है, जैसे मैंने ये सब सब्जेक्ट बताया। तो ये रहा डेटा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आए कि कौन कौन सब्जेक्ट पर मुझे ध्यान देना चाहिए।